नमस्कार दोस्तों और किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है। हमारे शरीर में दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम बेहत ही जरूरी होता है। हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दांतों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है तब हमारा शरीर हड्डियों और दांतों से कैल्शियम लेने लग जाता है जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हड़ियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं हड़ियां कमजोर होने की वज़ा से हड़ियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्राक्चर हो सकता है कैल्शियम की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है कैल्शियम की कमी की वज़ा से बच्चों में rickets हो सकता है और adults में osteomalacia और osteoporosis होने का risk अधिक हो जाता है osteoporosis एक हड़ियों का रोग है जिसमें हड़ियां बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है जिसकी वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्राक्चर हो सकता है। शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोडों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है। कैल्शियम के साथ विटामिन D भी लेना जरूरी होता है, शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अ में आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स बेकार है क्योंकि विटामिन डी के बिना आपके शरीर में कैल्शियम का अवशोषड नहीं होगा और आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स पेशाप के जरीए शरीर से बाहर नि नहीं होती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि बोन माक्स प्लस कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है बोन माक्स प्लस कैपसूल का उप्योग शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर, हड्डियों में फ्राक्चर होने पर, रूमेटोड अर्थराइटिस और आस्टियो आर्थराइटिस होने पर, शरीर के जोडों, हड्डियों वं मास्पेशियों में दर्ध होने पर, निूरोपैथिक दर्ध होने पर, यानि नस होने पर शरीर में दातों जोरों और हड्डियों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए और जो व्यक्ति मिर्गी या दौरों की दवाईयां ले रहे हैं जैसे फेनोबार्बिटल फेनितोईन उन व्यक्तियों को भी डॉक्तर बोनमाक्स प्लस कैपसूर को लेने की सला दे सकता है अब हम डिसकस करेंगे कि किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है और किन व्यक्तियों को बोनमाक्स प्लस कैपसूर को लेने की जरूरत पर सकती है जो व्यक्ति शुद्ध शाकाहारी डाइट लेते हैं और डूद दही जैसे डेरी प्रोड़क् अब हम डिसके जोखिम अधिक होता है इसलिए ऐसे व्यक्तियों को बोनमाक्स प्लस कैपसूल को लेने की जरूरत पर सकती है महिलाओं में मेनोपॉस के बाद एस्ट्रोजन हॉर्मोन का प्रड़क्शन कम हो जाता है जिसकी वज़से महिलाओं में मेनोपॉस के बाद कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है और ऑस्टियोपोरोसिस होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है इसलिए कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए और ऑस्टियोपोरोसिस से बचने के लिए डॉक्तर मेनोपॉस के बाद महिलाओं को भी बोनमाक्स प्लस कैपसूल को ल जादा मात्रा में बाहर निकलता है। अगर आपने स्टेरोइड दवाईयां जैसे प्रेड्मिसोलोन, मिथाईल प्रेड्मिसोलोन, डिफलाजा कोरट और बीटा मेथासोन आदी दवाओं का सेवन लंबे समय तक किया है। या कर रहे हैं, तो आपका डॉक्टर बोनमाक्स प्लस कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा किड्नी फेलियर होने पर भी शरीर में कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है, जिन व्यक्तियों को लाक्टोज इंटॉलेंस की समस्या है। उन व्यक्तियों में भी कैल्शियम की कमी हो सकती है। लाक्टोज इंटॉलेंस की समस्या होने पर व्यक्ति दूद को अच्छी तरह से पचा नहीं पाता है, जिसकी वज़़से भी शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। अगर किसी व्यक्ति को दूद को पीने के बाद पेट में दर्द, पेट में गैस, पेट में भारीपन, दस्त या स्टूल के अंदर फैट आती है, तो ये लक्षन लैक्टोज इंटॉलरेंस के हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की bone max plus capsule को कैसे लेना recommended होता है, bone max plus capsule को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है, bone max plus capsule को आप हलके गर्म दूद या हलके गर्म पानी के साथ ले सकते हैं. आमतोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को Dr. Bone Max Plus Capsule को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं Bone Max Plus Capsule की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको Bone Max Plus Capsule को आपके डॉक्तर वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए Bone Max Plus Capsule को कितने समय तक लेना चाहिए यहां उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग अलग हो सकता है इसलिए Bone Max Plus Capsule को डॉक्तर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए कैल्शियम का सबसे अच्छा स्रोध दूद को माना जाता है और दूद से बने उटपाद जैसे की पनीर और दही में भी कैल्शियम अधिक मात्रा में पाया जाता है इसलिए अगर आप अपने शरीर की कैल्शियम की कमी को प्राकृतिक खादय पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं तो आपको इनका सेवन परियाप मात्रा में करना चाहिए एक लीटर दूद में लगभग 1300 mg कैल्शियम होता है अगर कोई व्यक्ति या बच्चा प्रति दिन एक लीटर दूद को दो भागों में बांट कर सुबह शाम पी लेता है तो उसमें कैल्शियम की कमी नहीं होती है इसके अलावा मूंग डाल, बादाम, नारियल, सोया बीन, आम, संतरा और आवला भी कैल्शियम से भरपूर होते हैं इसलिए इनका सेवन आपको भरपूर मात्रा में करना चाहिए साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो बोन माक्स प्लस कैप्सूल एक बहुत की सुरक्षित दवा है और ज्यादातर व्यक्तियों में बोन माक्स प्लस कैप्सूल की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन अगर आप bonmax plus capsule को recommended dose से ज्यादा dose में लेते हैं, तो इसकी वज़ा से blood में calcium का लेवल ज्यादा हो सकता है, जिसको hypercalcemia भी कहते हैं, शरीर में calcium का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है, कुछ research में यहाँ पाया गया है कि blood में calcium का लेवल ज्यादा होने से दिल से संबंधित रोग होने का रिस्क अधिक हो जाता है, किड्नी में पत्री होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है, इसलिए डॉक्तर की सला के बिना bonmax plus capsule को ज्यादा dose में या ज्यादा लंबे समय तक लेने से बचना चाहिए, अब हम discuss करेंगे कि bonmax plus capsule को लेते समय क्या-क्या सा कापसूल को एक साथ लेने से थाइरोड की टैबलेट का अवशोशन कम हो सकता है, जिसकी वज़ा से थाइरोड की टैबलेट की प्रभावशीलता कम हो सकती है, अगर आप थाइरोड की टैबलेट को लेते हैं, तो आपको थाइरोड की टैबलेट और bonmax plus capsule में 8 से लेकर 10 घं तमस्या होने पर और किद्नी में पत्री होने पर bonmax plus capsule को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए, आपको bonmax plus capsule को लेते समय आईरोड के सप्लिमेंट लेने से बचना चाहिए, क्योंकि कैल्शियम के साथ आईरोड के सप्लिमेंट लेने से कैल्शियम शरीर में अवशोशन को रोख सकता है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बोनमाक्स प्लस कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कम करके पुच सकते हैं